श्री महालक्ष्मी नमः। Bhakti Bhavna YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। महायोग के बारे में जानकारी दूँगा। दीपावली पर महादुर्लभ योग बन रहा है। साथ ही इस बार दीपावली किस दिन की रहने वाली है, ये भी मैं आपको जानकारी दूँगा। और पुत्र धन प्राप्ति की उपाय बताऊँगा, आपको क्या उपाय करने हैं कौन कौन सी राशियाँ भाग्यशाली हैं तो पूरी जानकारी आपको मिलेगी, ध्यान से सुने। दीपावली का जो पर्व है, वो कार्तिक मास के अमावस्या को मनाया जाता है। तो इस बार अमावस्या की जो तिथि है, वो दो दिन की पड़ रही है। देखो 29 अक्टूबर की रहेगी धनत्रयोदशी। धनत्रयोदशी इस दिन सुबह साढ़े दस बजे से प्रारंभ होगी और 30 तारीख को दोपहर को एक बज के सोलह मिनट तक त्रयोदशी तिथि चलेगी। ध्यान से सुनना है। तीस तारीख को एक बज के सोलह मिनट से चतुर्दशी प्रारंभ हो जाएगी, नरक चतुर्दशी, जो कि इकतीस तारीख को तीन बज के तिरपन मिनट तक चलेगी, यानी चार बजे तक चलेगी धन त्रयोदशी इकतीस तारीख को, और उसके बाद में लग जाएगी अमावस्या। ये अमावस्या इकतीस तारीख की शाम को चार बजे से प्रारंभ होकर के एक तारीख को शाम को छः बज कर के सत्रह मिनट तक रहने वाली है। तो दोस्तों, उदय तिथि के हिसाब से और प्रदोष काल के हिसाब से भी एक नवंबर का योग बन रहा है। लेकिन बात करते हैं कि अमावस्या की जो पूजा होती है वो होती है रात को, दीपावली की रात को अमावस्या में ही दीपावली की पूजा होती है, तो वो इकतीस हिसाब, इकतीस तारीख के हिसाब से आ रहा है। लेकिन ज़्यादातर यह है कि हमारे शास्त्रों के हिसाब से कि सूर्योदय के हिसाब से जो तिथि लग रही हो, अगर वो दो घड़ी तक भी चले तो उसी दिन वह तिथि मानी जाती है। तो इस हिसाब से एक तारीख एक नवंबर को कार्तिक अमावस्या का जो है पर्व मनाया जाएगा। कार्तिक अमावस्या और दीपावली का पर्व इसी दिन मनाया जाएगा और 31 तारीख की नरक चतुर्दशी रहेगी। 30 तारीख का जो समय रहेगा वो खाली रहेगा। हालाँकि इस दिन त्रयोदशी और नरक चतुर्दशी दोनों दिन पड़ रहे हैं, लेकिन ये बीच में एक दिन का गैप आ चुका है तिथियों के हिसाब से। तो 29 की रहेगी आपकी धनत्रयोदशी और 31 की नरक चतुर्दशी और 1 नवंबर का रहेगा आपका दीपावली का महापर्व। इस बार दीपावली पर कई शुभ योग बन रहे हैं, जिसकी वजह से कई राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली, कई शुभ योग बन रहे हैं। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियाँ हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहेंगी। इस दिन भगवान कृष्ण के सामने संतान गोपाल मंत्र का जाप करें, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, और माता लक्ष्मी जी के सामने खीर का प्रसाद समर्पित करें, वो खाएं।
साथ ही भगवान शिव का अभिषेक करें और भगवान शिव के सामने चौमुखी दीपक जलाएँ। और दीपदान तो आपको पता है दीपावली के दिन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। तो बहुत ही अच्छा योग इस बार बना हुआ है पुत्र धन प्राप्ति के लिए। भगवान के सामने रखा हुआ प्रसाद ज़रूर खाएँ, पुत्रों, पितरों की पूजा करें, गौ माता की पूजा करें और बट वृक्ष के नीचे, पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा ज़रूर करें। ऐसे आपके सभी कार्य बनेंगे और विशेष लाभ आपको मिलेगा। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय महाकाल ज़रूर लिखें।